न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सोयाबीन की खरीदी होने का असर सोयाबीन के mandi bhav एवं प्लांट भाव पर देखने को मिल रहा है। न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सोयाबीन की खरीदी 25 अक्टूबर से शुरू होगी। इसके लिए पंजीयन की अंतिम तिथि 20 अक्टूबर निश्चित है। इधर समर्थन मूल्य पर खरीदी शुरू होने के ठीक पहले सोयाबीन के भाव में तेजी का रुख देखने को मिल रहा है। मंडियों में बेहतर क्वालिटी के सोयाबीन की अच्छी लेवाली हो रही है। व्यापारियों के अनुसार इस समय सोयाबीन के भाव बढ़ने की संभावना को देखते हुए सोयाबीन के बीज एवं स्टॉक वालों की खरीदी बढ़ गई है, जबकि आमतौर पर यह देखने में आता है कि जैसे ही आवक बढ़ती है, वैसे ही भाव में गिरावट होने लगती है। इस वर्ष सोयाबीन के सीजन की शुरुआत देरी से हुई है। सीजन की शुरुआत के दौरान सोयाबीन भाव औसत रूप से 4000 से लेकर 4700 रुपये प्रति क्विंटल तक, लेकिन इस सप्ताह के अंत में यह भाव इस भाव में 200 से 300 रुपये प्रति क्विंटल का इजाफा देखने को मिल रहा है। सोयाबीन के बीज वाले माल की अच्छी पूछ परख हो रही है। व्यापारियों के अनुसार ऐसा माल मंडी में पाँच हजार रुपये प्रति क्विंटल तक बिक रहा है। इसके अलावा सोयाबीन के औसत माल की भी अच्छी लेवाली हो रही है। दीपावली के पहले आवक बढ़ने की संभावना को देखते हुए इस समय सोयाबीन का स्टॉक करने वाले वालों की खरीदी बढ़ गई है। Soybean prices. सोयाबीन का व्यापार करने वाले कारोबारियों के मुताबिक सोयाबीन के भाव में दीपावली के पश्चात तेजी आने की पूरी संभावना है। इसी को देते हुए वर्तमान में भाव बढ़े हैं। व्हाट्सएप चैनल से जुड़ अच्छी क्वालिटी का पाँच हजार रुपये तक बिका। सोयाबीन प्राइसेस एमपी की प्रमुख कृषि उपज मंडी चिमनगंज में शुक्रवार को सोयाबीन की आवक बढ़कर ग्यारह हजार आठ सौ अड़सठ बोरी होगा। कुल आवक का 40 प्रतिशत सोयाबीन खराब क्वालिटी का आय। खराब क्वालिटी का सोयाबीन 2800 रुपये से लगाकर प्रति क्विंटल तक बिक। यह दागी एवं अत्यधिक नमी और मिट्टी वाला बताया गया। इधर 5000 बोरी सोयाबीन बेहतर क्वालिटी वाला 4200 से 5000 रुपये प्रति क्विंटल के भाव बिक। किसानों के अनुसार कटाई का मजदूरी खर्च, कीटनाशक दवा का भुगतान और अगली उपज के लिए खाद बीज सोयाबीन को बेचना पड़ रहा है। इधर जानकार आगे सोयाबीन के भाव में बड़ी महंगाई मान रहे हैं। सरकार के समर्थन दाम चार हजार आठ सौ बानवे से ऊंचे हो सकते हैं। करीब 5200 के भाव होने की संभावना भी बताई जा रही है। 25 अक्टूबर से सरकारी समर्थन दाम की खरीदी शुरू हो जाएगी। उस दौरान भाव की स्पष्ट तस्वीर हो जाएगी। Bureau report, market times TV.